नमस्कार मित्रू क्या आप जानते हैं कि समुद्र का पानी खारा होने के पीछे क्या कारण है। पुराणिक मान्यता है कि जब महाराज पृथों के पुत्रों ने साथ समुद्रों का निर्मान किया था, तब उन सभी का पानी मीठा व दूद की भाती था। समुद्र का पानी खारा होने के पीछे एक पुराणिक रहे से है तो आईए जानते हैं कि वह क्या है इस कथा के अनुसार जब माता पार्वती शिवजी को पती के रूप में प्राप्त करने के लिए गोर तपस्या कर रही थी तब उनकी तपस्या के प्रभाव से तीनों लोग कापने लगे जिससे भैबीत होकर सभी देवतागन एकत्रित होकर इस विशे पर विचार विमश करने लगे किन्तु समुद्र देव माता पार्वती की सुन्दर्ता पर मोहित हो गए और उन्होंने सभी देवताओं के समक्ष अपने विचार प्रस्तूत कर दिये और भगवान शिवजी के विशे में भला बुरा कहने लगे समुद्र देव की इस हरकत के लिए भगवान शिव और बाकी देवताओं ने उन्हें शमा कर दिया जिसके कारण समुद्र देव का एहंकार और भी अधिक बढ़ गया और वह माता पार्वती के समक्ष प्रस्तूत हो गए और उन्होंने उनके सामने विवाह का प्रस्ताव रग दिया किन्तु माता पार्वती ने समुद्र देव के विवाह प्रस्ताव को ठुकरा दिया जिससे समुद्र देव को बहुत क्रोध आया और उन्होंने माता पार्वती के सामने भगवान शिवजी को भलापुरा कहा वे भगवान शिवजी को अगोरी, शमशान निवासी और भस्मधारी जैसे नामों से समुदित करने लगे और माता पार्वती से कहा कि वे अपने इस निर्णे को बदल दे समुद्र देव ने कहा कि उनके समुद्र का पानी मीठा वो दूस्से निर्मित है इसलिए वो माता पार्वती को पत्नी बनाने के योग्य है समुद्रदेव के इन कत्नों को सुनकर माता पर्वती क्रोधित हो गई और उन्होंने समुद्रदेव को श्राप दिया कि जिस मीठे वह दूस्से निर्मित पानी पर तुमें इतना अभिमान है वह पानी अब खारा हो जाएगा वह किसी के पीने योग्य नहीं रहेगा इसी वज़े से सभी समुद्रों का पानी खारा होता है नमशकार मित्रू आज मैं आपको सुनाओंगी एक ऐसी पुराणी कत्था जो बताती है समुद्र के खारे पानी का रहसे क्या आप जानते हैं कि समुद्र का पानी खारा क्यों होता है जबकि शास्त्रों में तो यहां कहा गया था कि भगवान विश्णू जिस सागा में निवास करते हैं उसका पानी, मीठा वर दूद की भाती था किन्तु इस पृत्वी पर जितने में समुद्र है उन सभी का पानी खारा होता है क्या आप जानते हैं कि समुद्र का पानी खारा होने के पीछे क्या कारण है पुराणिक मान्यता है कि जब महाराज पृत्व के पुत्रों ने साथ समुद्रों का निर्मान किया था तब उन सभी का पानी मीठा वह दूद की भाती था समुद्र का पानी खा रहा होने के पीछे एक पुराणिक रहे से है तो आईए जानते हैं कि वह क्या है इस कथा के अनुसार जब माता पार्वती शिवजी को पती के रूप में प्राप्त करने के लिए गोर तपस्या कर रही थी तब उनकी तपस्या के प्रभाव से तीनों लोग कापने लगे जिससे भैबीत होकर सभी देवतागन एकत्रित होकर इस विशे पर विचार विमश करने लगे किन्तु समुद्र देव माता पार्वती की सुन्देता पर मोहित हो गए और उन्होंने सभी देवताओं के समक्ष अपने विचार प्रस्तूत कर दिये और भगवान शिवजी के विशे में भला बुरा कहने लगे समुद्र देव की इस हरकत के लिए भगवान शिव और बाकी देवताओं ने उन्हें शमा कर दिया जिसके कारण समुद्र देव का एहंकार और भी अधिक बढ़ गया और वह माता पार्वती की समक्ष प्रस्तूत हो गए और उन्होंने उनके सामने विवाह का प्रस्ताव रग दिया किन्तु माता पार्वती ने समुद्र देव के विवाह प्रस्ताव को ठुकरा दिया जिससे समुद्र देव को बहुत क्रोधाया और उन्होंने माता पार्वती के सामने भगवान शिवजी को भला पुरा कहा वे भगवान शिवजी को अगोरी, शमशान निवासी और भस्मधारी जैसे नामों से सम्मूदित करने लगे और माता पार्वती से कहा कि वे अपने इस निर्णे को बदल दे समुद्र देव ने कहा कि उनके समुद्र का पानी मीठा वह दूस्से निर्मित है इसलिए वह माता पार्वती को पत्नी बनाने के योग्य है समुद्र देव के इन कत्नों को सुनकर माता पार्वती क्रोधित हो गई और उन्होंने समुद्र देव को श्राप दिया कि जिस मीठे वह दूस्से निर्मित पानी पर तुमें इतना अभिमान है वह पानी अब खारा हो जाएगा वह किसी के पीने योग्य नहीं रहेगा इसी वजह से सभी समुद्रों का पानी खारा होता है